बॉलिवुड में फेम और पैसा खूब होता है बॉलिवुड के कई सूपर स्टार तो ऐसे हैं जो अरबों की संपत्ती के मालिक हैं इनके पास आज एशो आराम से लेकर हर चीज है बस ऐसा मालों की बादशावाली जिन्दगी जीते हैं लेकिन दोस्तों इतने अमीर होने के बाद कुछ स्टार ऐसे हैं जो बे सहारा की जिन्दगी जी रहे हैं इसलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे स्टार से मिलवाएंगे जो इतने अमीर होने के बाद दुख की जिन्दगी बिता रहे हैं तो दोस्तों बिना टाइम खर्च करें शुरू करते हैं वीडियो दोस्तों अमिता बच्चन ने आज ऐसा मुकाम बना रखा है जहां पहुच पाना हर किसी के लिए आसान बात महीं है इसी लिए इनको प्यार से बिग भी कहते हैं इन्होंने अपने करियर में काफी सूपर स्टार फिल्में दी जिनको दर्शक आज भी याद करते हैं वहीं अगर बात करें कि निजी लाइफ की तो मिताब बच्चन का नाम और बपती सितारों की टॉप लिस्ट में शामिल है तनुचा मुखर जी तनुचा मुखर जी ने बॉलिवड इंडेस्ट्री में अपनी एक्टिंग और अभिने से लाखों नहीं बलकि करोड़ों लोगों को अपना दिवाना बनाया बेशा कि ये अभी बॉलिवड से थोड़ा दूर है लेकिन अगर बात इनके निजी जीमन की करे तो तनुचा मुखर जी को कुछ समय पहले पैरदर्थ की शिकायत की वज़े से हॉस्पिटल में भरती करवाया गया वहाँ तनुचा मुखर जी की सर्जिरी हो गई आपको बता दे तनुचा डाइवर्टिकला नामक बिमारी से जूज रही है इसी वज़े से इनको कई बार हॉस्पिटल जाना पड़ता है दोस्तो दिलिप कुमार एक ऐसे अभीता है जिनोंने अपनी स्मार्टने से काफी लड़कियों को अपना दिवाना बनाया बस ऐसा मानलों की हर लड़की इनके साथ डेट पर जोना चाहती थी इनके साथ शाधी करना दिवाना ना हो वहीं बात अगर इनकी निजी जीवन की करें तो दिलिप कुमार आज 95 साल के हो गए है वे इस उमन में कई परिशानी सो जूज रहे है दिलिप कुमार को किर्णी की समस्या है इसके अलावा उनके फेपडों में भी इंफेक्शन है दोस्तों मिथुन चगरवर्ती की जितनी तारीफ करेना उतनी कम है वो इसलिए क्योंकि इन्होंने बॉल्यूड में ऐसा मुकाम हासिल किया जहां पर पहुँच पाना हर किसी के बस की बात नहीं है ऐसा मानलों की बॉल्यूड के राजा कहलाते हैं वह अगर बात करें नीजी जीवन की तो मिथुन चगरवर्ती के पास पैसों की कोई कम हिनी है लेकिन मिथुन चगरवर्ती क्रौनिक बैक पेन की समस्चसे ग्रसित है पिछले कई सालों से इस बिमारी के बढ़ने पर उने अमेरिका ले जाया गया चाहिन की सरजरी भी हुई तो दोस्तों सभी को इन स्टार में किसकी फिल्में ज़्यादा पसंद है हमें कमेंट में बता दो और बॉलिवड से जुड़ी और भी मसालेदार बाते जानने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर दो ना